मेरी चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये बताना चाह रहा जा रहा हूँ यहाँ पर कि 100 परसेंट मीली बग से कैसे छुटकारा पाया जाए। तो रिकॉर्डिंग के टाइम पे देखिए छोटी बिल्ली का बच्चा आ गया। सबसे पहले यहाँ देखिए ये HIBISCUS के पौधे हो रहे हैं हमारे गार्डन में नीचे। कितने अच्छे हो रहे हैं। करीब एक महीना पहले देखिए HIBISCUS कितना अच्छा हो रहा था बरसात के टाइम पे। बहुत सुंदर पौधे हैं। लेकिन हुआ क्या कि अभी हाल में ही इसको मीली बग ने अटैक कर दिया। जितने भी पौधे हैं सबको मीली बग इसके ऊपर आ गया है। ये एक तरह के बग होते हैं, इसके ऊपर सफ़ेद रंग की कोटिंग है। देखिए ध्यान से देखिए, चींटियाँ इसके आसपास घूम रही हैं। ये मीली बग हैं, चल भी रहे हैं, देखिए ध्यान से देखिए। और इन्हें फ़ायदा क्या है कि चींटियों को पीछे से ये एक केमिकल निकालते हैं, जिसे कहते हैं हनी ड्यू। मीठा मीठा होता है, चींटियाँ उसको खाती रहती हैं। चींटियों को ये फ़ायदा है। और मीली बग को क्या फ़ायदा है कि उसके पास कोई प्रीडेटर नहीं आएगा, इन्हें मारने वाला कोई नहीं होगा। और ये पत्तियों को देखिए अच्छी तरह से चूस रहे हैं मीली बग। और ऊपर देखिए वैक्स की एक कोटिंग है इनके ऊपर, और एक छोटी सी पूंछ पूंछ जैसी भी दिखाई पड़ रही है। तो चींटियों को ये फ़ायदा है कि इनको रेडीमेड भोजन मिल रहा है, हनी ड्यू निकाल रहे हैं पीछे से, उसको चींटियाँ खा रही हैं। और मीली बग को ये फ़ायदा है कि कोई प्रीडेटर नहीं आएगा वहाँ। जैसे लेडी बर्ड बीटल है, उसके लार्वी इसको मीली बग को खा जाते हैं, लेकिन वो डर की वजह से वहाँ नहीं आते। तो ये कहलाती है म्यूचुअलिज्म, एक दूसरे की सहायता कर रहा है ये देखिए। और मीली बग के छोटे छोटे अंडे हैं वहीं पर। अब देखिए एक फूल देखिए पीला पड़ गया, नीचे देखिए पड़ गया ना पीला पीला। उसकी जो कैलिक्स है वो पीली पड़ गई क्योंकि इसने इनके सारे सैप को चूस लिया पूरा। अंदर प्लांट सैप जितना भी है इसके अंदर चूस लिया, इसलिए फूल पीला पड़ गया। उसके बराबर का फूल देखिए वो अभी लाल है और नीचे जो कैलिक्स है वो अभी हरी है, लेकिन इसकी कैलिक्स सूख गई। तो होगा क्या कि धीरे धीरे ये पौधा HIBISCUS का, जिसे गुड़हल कहते हैं हम लोग, ये पूरा मर जाएगा। देखिए ध्यान से देखिए, जब भी कभी इस तरह की कोटिंग हो तो उसको छोटा हटाना बहुत ज़रूरी है। देखिए एक फूल नीचे से पीला हो गया है और दूसरा वाला हरा है, तो धीरे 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 ये पूरे पौधे को खा जाते हैं।
लगातार देखिए चींटियाँ चल रही हैं और चींटियों के चलने से उनके टांगों में इनके अंडे चिपक गए हैं। तो जब ये दूसरे प्लांट पे जाएंगी चींटियाँ तो अंडों को दूसरे प्लांट पे भी ले जाएंगी और वहाँ भी इन्फेक्शन हो जाएगा। और बाद में क्या होता है कि चींटियाँ अपना घर बना लेती हैं वहीं पेड़ के नीचे और वहाँ से सारे पौधे को खोखला कर देती हैं। देख रहे हैं कितना घनी घनी ग्रोथ है इसके ऊपर। अब इसमें देखिए मेल भी है, फीमेल भी है। मेल मीली बग भी है, वो थोड़ा छोटे हैं, और फीमेल मीली बग है वो बड़े वाले हैं। और देखिए एक पत्ती के मैंने क्लोजअप दिखा रहा हूँ यहाँ पर, ये देखिए इनके छोटे छोटे अंडे लगे हुए दिख रहे हैं पत्ती के ऊपर। देखिए ध्यान से, तो छोटे छोटे सफ़ेद रंग के अंडे लगे हुए हैं इनके। तो यहाँ पे कौन ले गया? यहाँ पे चींटियाँ ले गई उसको। अपनी टांगों में चिपका के चींटियाँ दूसरी पत्तियों पे भी इन्फेक्शन को ले जाती हैं। ये देखिए ये वाला HIBISCUS का फूल अभी हरा है, नीचे से देखिए हरा है, ये कैलिक्स है इसकी, वो अभी हरी है, ये भी मर जाएगा। दूसरा वाला तो पीला पड़ गया है, ये देखिए कैलिक्स इसकी पीली पड़ गई। तो सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि इनको पहचानें हम और फिर इनसे छुटकारा कैसे पाएं। मीली बग अगर धीरे से छुएंगे तो हाथों में सफ़ेद सफ़ेद पाउडर जैसा आ जाता है, जिसको कहते हैं वैक्सी कोटिंग। वो हार्मलेस है, वैसे कुछ नहीं होगा। तो क्या करें इनको, या तो बहुत तेज़ पानी की धार मारें इनके ऊपर, बाहर की तरफ भी और अंदर की तरफ भी, उससे ये छुट जाते हैं। लेकिन वो नीचे गिर पड़ेंगे। आपको टब में पानी कलेक्ट करना पड़ेगा। इसका पानी सारा का सारा टब में इकट्ठा करिए, बाहर ऐसे मत फेंकिए, नहीं तो और पौधा में इन्फेक्शन चला जाएगा। और कहीं ड्रेन ड्रेनेज सिस्टम हो वहाँ पर इसको पानी को फेंक दीजिए पूरी तरह से। एक तो ये तरीका है। मैं आपको आगे चल के तीन तरीके बताऊंगा कि हंड्रेड परसेंट इनसे कैसे छुटकारा पाया जाए। ये बार बार इन्फेक्शन लगता रहता है।
अब ये देखिए, एक पौधे की जो ग्रीन कैलिक्स में दिखा रहा हूँ, दूसरा वाला पीला पड़ गया। तो सबसे पहले हम क्या करें, seventy percent isopropyl alcohol thirty percent पानी में घोल के स्प्रे कर दें, या 10 से लेकर 15 ड्रॉप प्योर NEEM OIL पानी में मिला के स्प्रे कर दें, या 15 ड्रॉप हैंड वॉश और 25 मिलीग्राम बेकिंग सोडा मिला के पानी में तब स्प्रे कर दें। ये देखिए, स्प्रे कर दिया मैंने, तो ये मर गए सारे के सारे। देखिए ध्यान से, ये देखिए मैं स्प्रे कर रहा हूँ यहाँ पर 70 परसेंट isopropyl alcohol मैंने इस पर स्प्रे किया जैसे ही, तो सारे के सारे मर गए, सारे सफ़ेद जो है वो कोटिंग इनकी ख़त्म हो गई। ये देखिए, देखा आपने? तो सबसे बढ़िया है सैनिटाइज़र है ये, सेवेंटी परसेंट isopropyl alcohol बाज़ार में आता है, वही है, कोई नई चीज़ नहीं है। उसी से मैंने स्प्रे कर दिया तो सारे के सारे मर गए, हो गया ख़त्म। तो सबसे बढ़िया मेथड है isopropyl alcohol seventy percent use करें, सबसे बढ़िया मेथड है। दूसरा ये सब इनऑर्गेनिक तो ऑर्गेनिक है सारा का सारा, इनऑर्गेनिक का सवाल ही नहीं है यहाँ पर। और बेकिंग पाउडर वो भी सेफ़ है, अगर बेकिंग पाउडर यूज़ किया है तो वो भी सेफ़ है, उससे कुछ नहीं होता। तो कोई हार्मफुल पेस्टिसाइड नहीं है। देखिए चींटियाँ भी वहाँ से भाग गई। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए, और आगे इसको शेयर करिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।